नमस्ते, मैं आज आप लोगों को बताऊंगा typhoid के बारे में। यह typhoid बीमारी अभी महामारी की तरह भारतवर्ष में सभी जगह पर ज़्यादा से ज़्यादा फैल गया है और मैं चाहता हूं कि जिस औषधि से मैं खाकर ठीक हुआ typhoid से, मैं उसके बारे संदर्भ में मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं मेरे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो इसको ध्यान से सुनिए, इसको इग्नोर ना कीजिएगा, ये मेरा प्रैक्टिकल अनुभव है। मेरे को अब चैत्र महीना में जब से फागुन लगा तब से दो बार मेरे को typhoid हुआ। उसके बाद ठीक होने के बाद सावन के महीना में फिर मेरे को फिर चार बार हुआ। नवरात्रि की नवमी तिथि के दिन भी टेस्ट कराया तो भी निकला। फिर मैंने डॉक्टरों से तीन तीन सौ रुपये की, मैंने एक गोली तीस रुपये की, मैंने दस गोली थे, कई बार खाया। पैराक्जिन का जो सिरप आता है उनको भी खाया, फिर भी ठीक नहीं हुआ। एम्पीसिलिन का इंजेक्शन भी लगवाया, मोनोसेप का एक हज़ार एम जी का भी इंजेक्शन लगा लगवाया। मेरे को एलोपैथिक का भी ज्ञान है, तो डॉक्टर भी फेल हो गया। तो मैंने मेरे मन में एक विचार आया, हो सकता है हरि कृपा हो, भगवान धन्वंतरी की कृपा। तो मैं जो chirayata है, chirayata को लाया जंगल से। इस समय जंगल में भी हूँ और मैं अपने ही लिए इसको घर ले जा रहा हूँ, मैं पी, पी रहा हूँ। और इसी chirayata को मैं काढ़ा बनाया और काढ़ा बना करके मैं हर रोज़ सुबह दो गिलास पानी डाल करके इसको काढ़ा बनाता था और एक गिलास या आधा गिलास पानी बचने के बाद मैं उसको पी जाता था खाली पेट। तो मेरा typhoid का बुखार है वो तुरंत ख़त्म हो गया और मैं अभी ठीक हूँ। मुझे एलोपैथिक की कोई भी मेडिसिन लेने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि मैं हार गया था। यह मेरा प्रैक्टिकल अनुभव है। मेरे खुद पर मैंने रिसर्च किया, कैसा भी बुखार हो, चाहे typhoid हो, उसको दूर करता है और कैसा भी sugar हो, उस sugar को भी कंट्रोल करता है। यहाँ तक कि गुड़मार बूटी जिस जगह पर काम नहीं करता, इस जगह पर यह chirayata भी काम करता है। Typhoid को हमारे आयुर्वेद के ग्रंथों में छोटी माता कहा गया है और वैदिक ग्रंथों में भी छोटी माता यानी shitala Mata का छोटा प्रकोप माना गया है। हमारे गांव देहात में भी ऐसा कहा जाता है। तो आप इसको पहचान कीजिएगा और यह अधिकतर जंगलों में मिल जाता है। अब इसकी दो तीन तीन प्रजाति होती है। इसमें अभी छोटे छोटे फल आ रहे हैं, फूल आ रहे हैं। तो यही है ओरिजिनल chirayata. तो मेरे भाई बहन, मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप इसको फ़ायदा लीजिए और लाभ लीजिए और इस वीडियो को जन कल्याण हेतु जन जन तक के इसको बताइए और शेयर कीजिए, जिससे कि लोगों को फ़ायदा हो। ये मेरा प्रैक्टिकल अनुभव है, क्योंकि मैं अपने यूट्यूब चैनल पर मैं प्रैक्टिकल चीज़ें ही आपको बताता हूँ और जिसको मैंने।